हेलो दोस्तों, सबका फिर से एक बार स्वागत है अपने चैनल में। और आज की वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं maono का A U P M four twenty one condenser microphone. और उसी के साथ हम इसकी साउंड टेस्टिंग करेंगे, इसकी अनबॉक्सिंग देखेंगे और इसका comparison Boya M one lapel mic के साथ करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो जब आप इसको हाथ में लेते हो तो आपको समझ में आता है कि ये पूरी तरह से मेटल से बना हुआ है। इसकी पूरी बॉडी, इसके ऊपर जो मेशिंग है, उसके बाद इसका जो बूम आर्म है और इसके साथ जो मिलता है शॉक माउंट, वो सारी चीज़ें मेटल से बनी है। तो हाथ में एकदम सॉलिड फील होता है, दिखने में भी काफ़ी अच्छा है और प्रोफेशनल लुक देता है। आप देख सकते हो ये किस तरह से लग रहा है। अभी मेरे सामने मैंने इसको माउंट किया है। तो ये पूरी तरह से मेटल से बना है, इसके वजह से बिल्ड क्वालिटी के मामले में इसको 10 आउट ऑफ 10 रेटिंग दे सकते हैं। अब बात करते हैं इसकी साउंड क्वालिटी के बारे में। तो अभी आपको जो साउंड सुनाई दे रहा है वो इसी microphone से दे रहा है, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है। अभी मैं इसको बिल्कुल भी एडिट नहीं करूँगा, जो रॉ साउंड है वही साउंड को मैं रखूँगा, तो आपको समझ में आएगा कि ये किस तरह से साउंड करता है।
अब मैं आपको बताता हूँ कि मैंने ये माइक्रोफोन क्यों लिया, क्योंकि जब मैं इसको ले रहा था तब बहुत सारे ऑप्शंस थे। fifine का 669 था, उसके बाद maono का ही 401 था, maono का ही 420 था और बहुत सारे ऑप्शंस थे इस प्राइस रेंज में। फिर भी मैंने ये माइक्रोफोन इसलिए लिया क्योंकि ये यूएसबी microphone है, तो उसके वजह से इसमें कोई पावर सप्लाई देने की ज़रूरत नहीं, कोई भी सॉफ्टवेयर लेने की ज़रूरत नहीं, कोई भी ड्राइवर्स की ज़रूरत नहीं है। तो ये plug and play है और ये आपके मोबाइल के साथ भी काम करता है। तो सबसे पहले इसका जो फीचर है जो मुझे अच्छा लगा, ये इसके ऊपर एक गेन नॉब है, मतलब जो इसका इनपुट लेवल है वो आप एडजस्ट कर सकते हो। ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर है क्योंकि ये यूएसबी microphone है, तो इसके साथ हम दूसरा कोई भी सिस्टम नहीं लगाने वाले। तो जनरली जो भी condenser माइक्रोफोन्स होते हैं उनके साथ उसका पावर सिस्टम लगाना पड़ता है, उसके जो लेवल एडजस्टमेंट का जो सिस्टम होता है, जो मिक्सिंग कार्ड बोलते हैं, वो सारे सिस्टम condenser microphone के साथ लेनी ज़रूरी होती है। तो अगर ये यूएसबी microphone है, इसके साथ कोई ऐसी सिस्टम नहीं लगती, तो इसके ऊपर इसका वॉल्यूम कंट्रोल करना या फिर इनपुट कंट्रोल करने की सिस्टम होनी मस्ट है। तो अगर आप fifine का 669 लेते हो या फिर maono का 420 लेते हो या फिर उसी तरह का दूसरा कोई condenser microphone लेते हो जो यूएसबी से चलता है, तो उसके ऊपर कोई भी गेन नॉब नहीं मिलता। तो आपको कंपलसरी आइदर कोई सॉफ्टवेयर लेना पड़ता है, नहीं तो कोई मिक्सिंग कार्ड हार्डवेयर आपको इसमें कनेक्ट करना पड़ता है। तो ये यूएसबी होने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। बहुत लोग इस पर ध्यान नहीं देते, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि हमारा एनवायरनमेंट का जो नॉइज़ होता है वो हमेशा कांस्टेंट नहीं रहता, हम इसका थोड़ा सा चेंज होता है, तो उसके हिसाब से हमें इसका गेन एडजस्ट करने की ज़रूरत पड़ती है। तो अगर आपका बजट थोड़ा सा बढ़ता है तो भी चलेगा, लेकिन आप माइक्रोफोन के ऊपर गेन नॉब होने वाला ही माइक्रोफोन लीजिए। और दूसरा फीचर इसका ये है, उसके ऊपर एक म्यूट का बटन है जो टच सेंसिटिव है। तो आप जब टच करोगे तो म्यूट हो जाएगा, फिर टच करोगे तो अनम्यूट हो जाएगा। अभी मैं इसका गेन एडजस्ट करता हूँ। अभी ये 80% पे है, मैं इसको पहले फुल करता हूँ। अभी इसका गेन 100% पे है। अब मैं इसको कम करता हूँ 75% पे। 75% पे इसका आवाज़ इस तरह से आता है। अब मैं इसको करता हूँ 50%। अभी इसका सेटिंग है 50% पे। अब इसको मैं और कम करता हूँ और ये हो गया 25% पे। मैं उसी जगह से बात कर रहा हूँ, उसी इंटेंसिटी से बात कर रहा हूँ, लेकिन मैंने इसका गेन अभी 25% पे रखा है, तो इस तरह से आपको आवाज़ आती है। तो इसका जो गेन है वो हमारे एनवायरनमेंट के हिसाब से हमें रखना है। तो अगर नॉइजी एनवायरनमेंट है तो 50% बेस्ट है, और अगर आपका एनवायरनमेंट शांत है 75 से लेके 80% तक का इसका गेन परफेक्ट है। condenser microphone का ऐसा होता है कि ये कार्डियोइड पैटर्न पे काम करता है। कार्डियोइड पैटर्न मतलब ये सामने का बहुत अच्छे से रिकॉर्ड करेगा, साइड का थोड़ा कम करेगा, पीछे का एकदम कम करेगा। तो सामने से ये ज़्यादा रिकॉर्ड करता है और पीछे से साइड से बहुत कम रिकॉर्ड करता है। और उसी के साथ जितना आप माइक्रोफोन के करीब जाओगे उतना आपका साउंड क्रिस्प और क्लियर आएगा, और जितना आप माइक्रोफोन से दूर जाओगे उतना आपका साउंड लो वॉल्यूम से और उतना क्लियर नहीं आएगा। अब मैं इसके बहुत करीब जाता हूं तो आपको समझ में आएगा। तो अभी मैं माइक्रोफोन के बहुत ज़्यादा करीब हूँ, तो इस तरह से इसकी साउंड क्वालिटी आती है जब मैं इसके बहुत करीब आता हूँ। तो अगर मैं बहुत धीरे से भी बोलूँ तो भी ये अच्छी तरीके से रिकॉर्ड करता है। आपको अभी समझ में आ रहा होगा मैं बहुत स्लोली बात कर रहा हूँ, मैं विस्परिंग कर रहा हूँ, फिर भी ये बहुत अच्छी तरीके से रिकॉर्ड कर रहा है। तो इसके वजह से आपको इसकी क्वालिटी समझ में आ रही होगी। और दूसरी एक बात, इसके साथ ये विंड फिल्टर आता है, लेकिन ये आप अगर नहीं भी लगाओगे तो भी चलेगा, क्योंकि इसके अंदर ऑलरेडी एक विंड फिल्टर इंस्टॉल्ड है। और उसके साथ एक पफ फिल्टर भी आता है, वो भी बहुत अच्छे क्वालिटी का है। और इसके साथ जो भी एक्सेसरीज आती है वो एकदम प्रीमियम क्वालिटी की है। अब इसका कंपैरिजन करते हैं बोया के M1 लेपल microphone के साथ, तो इसका और बोया का डिफरेंस आपको पता चलेगा। ओके, तो अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं वो बोया के लेपल microphone से आ रहा है। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि ये माइक्रोफोन किस तरह से साउंड करता है और इसके कंपैरिजन में maono का माइक्रोफोन किस तरह से आवाज़ करता है आपको समझ में आ रहा होगा। और ये इस तरह के लेपल माइक्रोफोन्स होते हैं, ये सारी जगह से साउंड गेन करते हैं, और condenser माइक्रोफोन्स होते हैं वो सिर्फ सामने से साउंड रिकॉर्ड करते हैं और उनकी क्वालिटी ऐसे लेपल माइक्रोफोन से बहुत अच्छी होती है। तो आपको समझ में आ रहा होगा इसका साउंड और condenser microphone का साउंड। तो ऑन ए कंक्लूडिंग नोट, ये condenser microphone मेरे लिए बहुत अच्छा है, आप भी इसको ले सकते हैं, ये आपके लिए बहुत अच्छा अपग्रेड होगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Bye bye.